जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, मैं रे आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे प्लेटफॉर्म AchieveCapfCDS पर। दोस्तों फाइनली आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे HISTORY के एनालिसिस को। अभी तक हमने साइंस, geography दोनों के एनालिसिस को कर लिया है। जितने भी सोर्सेस आपके सामने मैं लेकर आ सकता था मैंने लेकर आकर दिखाए। आज हम HISTORY का एनालिसिस देखने वाले हैं। HISTORY का एनालिसिस शुरू करने से पहले मैं आपको एक थोड़ा सा ग्लिम्स फिर से देना चाहूँगा पेपर 2024 CAPF का। सर, मैंने अपनी लाइफ में जितने भी एनालिसिस किए हैं, पिछले जितने भी सालों के मैंने पेपर का एनालाइज किया है HISTORY का, सर इससे वाहियात HISTORY मैंने आज तक नहीं देखी। Pardon my words but sir seriously मुझे HISTORY को देखकर इतना दुख कभी नहीं हुआ जो मुझे CAPF 2024 को देखकर मिल-, हो रहा है। मतलब UPSC को लगता है कि, ऐसा देखने को लगता है कि वो चाहती ही है कि यार आप लोग इस एग्जाम को क्रैक ना कर पाओ। सर कोई सर पैर नहीं है HISTORY पूछने का। चलिए मैं समझता हूं कि आपको कट ऑफ को भाई नीचे लेकर आना है, ज़्यादा से ज़्यादा वैकेंसीज है तो लेवल बढ़ाना है, पर लेवल बढ़ाने का भी एक तरीका होता है। HISTORY आप इस तरीके से पूछ रहे हैं, पॉलिटी आप अलग तरीके से पूछ रहे हैं, geography साइंस में भी आप कोई एक पैटर्न नहीं फॉलो कर रहे हैं ज-, कि एक बच्चे को भरोसा मिले, कॉन्फिडेंस आए अपने सोर्सेस पर। सर मैं परेशान हो गया इस HISTORY के एनालिसिस से। आपको मैं दिखाता हूं, बहुत शॉर्ट में ये HISTORY का एनालिसिस रहने वाला है, क्योंकि सर सोर्सेस की अगर बात की जाए तो टोटल 15 क्वेश्चन आपके HISTORY में पूछे गए हैं। 15 क्वेश्चंस में से सिर्फ और सिर्फ आप 5 से 6 क्वेश्चन है जो यहाँ पर मैं आपको डायरेक्ट सोर्सेज दिखा पाऊंगा। मैंने पूरी कोशिश की, 10 क्वेश्चनों का, आठ नौ दस क्वेश्चनों का सर कोई सोर्स कहीं से कोई बुक, मैं उपेंद्र सिंह खोल के देख ली, मैंने हायर से हायर स्टैंडर्ड की बुक खोल कर देख ली, मुझे सोर्सेज के बारे में जानकारी नहीं मिली। इन केस आप में से किसी भी दोस्त को, किसी भी मित्र को अगर एनालिसिस कहीं पर भी किसी क्वेश्चन का एक्स्ट्रा नजर आए तो सर प्लीज़ उसे इन्फॉर्म करिएगा। बट सर मैंने पूरी कोशिश की है यहाँ पर एनालिसिस दिखाने की, और सर इन 15 क्वेश्चनों में से भी मैं ये कह सकता हूँ कि शायद ही आप अपने सोर्सेस से जो आपने पढ़ा होगा हार्डली 3-4 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट कर पाएंगे और थोड़ा बहुत लॉजिकल गैस लगा के उसे और बढ़ा पाएंगे। तो ये है HISTORY की कहानी जो UPSC ने अपने हर एक अटेम्प्ट में धीरे-धीरे खराब कर दी है।
तो यहाँ पर दोस्तों मेरा बस आप लोगों से एक यही कहना है कि यार जो आप अटेम्प्ट CAPF 2024 का देकर आए हो वहाँ पर आप लोग अपने लेवल को लेकर बहुत ज़्यादा निराश ना होएं, क्योंकि जो ये एग्ज़ाम रहा है CAPF 2024 का, यहाँ पर सिर्फ ऐसा नहीं है कि हमने हमारी पढ़ाई में कोई कमी छोड़ी। सर आप यकीन नहीं करेंगे कि HISTORY को इस बार हम लोगों ने गेम चेंजर में इतना अच्छा, इतना बेहतरीन ढंग से किया। हमने एक एक सोर्स के नोट्स, एक एक सोर्स की बुक, हर एक चीज़ जो प्रीवियसली UPSC ने पूछी है वो सब हमने कंप्लीट किया। इनफैक्ट उपेंद्र सिंह को भी कुछ हद तक जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सब कवर करने की कोशिश की, बट फिर भी क्या सिला मिला HISTORY में। तो इसका मैं आपको एंड में बताऊंगा कि HISTORY को आगे हमें फ्यूचर में अप्रोच कैसे करना है, बट अभी हम लोग एनालिसिस पर चलते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहला और सबसे आसान क्वेश्चन अगर HISTORY में मैं कहूंगा आपको तो ये है, what is Nalaiyar Divya Prabandham. ठीक है, ये नलैयार दिव्य प्रबंधनम आपका भक्ति सूफी मूवमेंट से हमेशा एक क्वेश्चन रहता है। बहुत आसान क्वेश्चन पूछा है, इसमें बहुत ज़्यादा ऐसा कोई लॉजिक, कोई ट्रिक कुछ नहीं लगानी है। अगर आपने इसको पढ़ा है, जो कि सीधे आपने पढ़ा ही होगा, राइट आंसर इसका ए है, composition by the Alvar compiled in the form of anthology. Sources की बात करूँ तो आपकी थीम्स एनसीईआरटी में सर यहाँ पर 144, आपको पता होगा HISTORY के लिए थीम्स को फॉलो किया जाता है आपके CAPF में। अ, तो यहाँ पर कह रहा है कि for instance one, for instance one of the major anthologies of composition by the Alvars the Nalaiyar Divya Prabandham. तो ये यहाँ पर आपको यहाँ पता होना चाहिए था। ये आपका एनसीईआरटी का सोर्स है। और अगर प्रीवियस ईयर की बात करूँ दोस्तों तो साइड में मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी लगा रखा है कि who was were the, who was were the tenth century composer of the Nalaiyar Divya Prabandham. तो यहाँ पर अलवार जो हैं नलैयार प्रबंधनम के जो है कंपोजर हैं। तो वही अगर आपको अलवर के बारे में भी सिर्फ इतना सा हिंट होता तो अभी आप आंसर इसका सही करके आते। और उम्मीद है कि सर आपने ये क्वेश्चन तो ज़रूर सही किया ही होगा। ठीक है, उसके बाद दूसरा जो आसान क्वेश्चन आपके HISTORY में था वो महानवमी दिब्बा के ऊपर था। थोड़ा सा यहाँ पर ये दो स्टेटमेंट से इन्होंने इसको हल्का सा डिफिकल्ट बनाने की कोशिश की है, बट उतना नहीं बना पाए हैं। पहला ऑप्शन है कि it is situated on one of the highest point in the city of Vijayanagar. Sir ये बिल्कुल सही पॉइंट है। सेकंड कह रहा है कि Virupaksha temple is located on it. Sir इतना बड़ा ये स्टेज नहीं है, ये जो मैसिव प्लेटफॉर्म है महानवमी दिब्बा का, अगर आप एनसीईआरटी में उसका फोटो देखेंगे ये बहुत बड़ा ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है। यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ, ये आपकी एनसीईआरटी थीम्स में मेंशन भी है। तो जो प्लेटफॉर्म है वो उतना बड़ा नहीं है कि इसके ऊपर आप <laughs> विरूपाक्षा टेम्पल को भी इमेजिन कर पाएँ। और विरूपाक्षा टेम्पल एक अलग प्लेटफॉर्म पर बना हुआ है और महानवमी दिब्बा एक अलग मैसिव प्लेटफॉर्म है। तो ये जो सेकंड स्टेटमेंट है ये गलत होता है, आपका राइट आंसर ओनली वन होगा।
कहाँ से पूछा है? थीम्स एनसीईआरटी पेज 180, ठीक है, ये आपका चैप्टर है विजयनगर का। उसमें यहाँ पर highest point in the city पे बताया हुआ है कि Mahanavami Dibba is a massive platform raising from a base of about 11,000 square feet to a height of 40 feet, ठीक है, ये है आपका। और हम कैसे एक्सपेक्ट कर सकते थे, प्रिडिक्ट कर सकते थे कि क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है। CDS 2018, CGS 2023, NDA 2021, तीनों में आपको साल दर साल यहाँ पर कहीं ना कहीं महानवमी दिब्बा का क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर तो बस यही बिल्कुल सेम इसी फॉर्मेट में आपका 2024 में आया है, स्टेटमेंट थोड़े अलग पूछ लिए हैं। तो पेपर, अ, जो क्वेश्चन है उतना डिफिकल्ट नहीं था। ये दूसरा क्वेश्चन था आपका HISTORY का, जो थोड़ा सा मैं कहूँगा, अ, ईजी साइड था, जिसे आपको अटेम्प्ट करना ही चाहिए था, ठीक है। ये दो क्वेश्चन है। अब तीसरे क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए यहाँ पर ना थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल के अकॉर्डिंग मैंने क्वेश्चन लगाए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन बहुत आसान, दूसरा, अ, थोड़ा सा हल्का सा डिफिकल्ट बट आसान, थर्ड वाला ये क्वेश्चन, ये भी आसान ही साइड में रखूंगा। देखो अगर ऐसे क्वेश्चनों को हम डिफिकल्ट बोलेंगे तो सर बहुत मुश्किल हो जाएगी फिर HISTORY में। देखिए यहाँ पर कह रहा है कि the third round table conference meet, अ, जो हुई थी वो लंदन में हुई थी इन नवंबर और without the participation of Congress. <coughs> अगर आपने तीनों राउंड, अ, आरटीसी के बारे में पढ़ा होगा तो पहली आरटीसी में, अ, जो है कांग्रेस ने पार्टिसिपेशन नहीं किया था, बट जो, अ, ब्रिटिशर्स थे वो ये समझ गए थे कि भाई इनके पार्टिसिपेशन के बिना किसी भी कंक्लूजन पर आना मुश्किल है। तो सेकंड पार्टीशन, अ, सेकंड आरटीसी में जो है कांग्रेस का रोल यहाँ पर देखने को मिलेगा, इनको लेकर आया गया था, पर बातचीत सही ना होने के कारण इन्होंने अगली, अ, जो आरटीसी है आरटीसी 3 उसको भी बायकॉट किया था। तो सिर्फ सेकंड आरटीसी में आपको कांग्रेस का रोल देखने को मिलेगा। तो ये जो स्टेटमेंट आप देख रहे हो third RTC in London in November 1932 without the particip-, uh, participation of Congress, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि the discussion in the RTC conferred led to passing of government of India act 1935, ये भी बिल्कुल सही है सर। तीसरे एक्ट के बाद ही ना 1935 में आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 पास होता है, उसी के दौरान यहाँ पर इसके बारे में चर्चाएं होती है, तो ये भी बिल्कुल ठीक है। अब उसके बाद थर्ड है, फोर्थ है ऑप्शन। <coughs> ये चार ऑप्शन आपको इस क्वेश्चन में दिए हुए थे, पर मैं आपको एक छोटी सी यहाँ पर हिंट देता हूँ दोस्तों। चलिए पहले थर्ड ऑप्शन देख लेते हैं। The government of India act 1935 did not favour the idea of provincial autonomy. नहीं सर, ये गलत है। आपके प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बात यहाँ पर 1935 गवर्नमेंट एक्ट में देखने को मिलती है, तो ये जो स्टेटमेंट है आपका गलत है, थर्ड वाला। अब फोर्थ पर मैं आऊँगा बाद में। मैं आपको इस क्वेश्चन का बहुत आसान सा एक तरीका बताता हूँ, जो कि हम, मैं हमेशा कहता हूँ कि भाई ऐसा नहीं है कि हमें, हमें सारी की सारी नॉलेज वहाँ पर लगा ही देनी है अपनी उस क्वेश्चन को पढ़ के। मुझे यहाँ पर एक एक करके चेक करना होगा कि भाई पहला सही है, दूसरा सही है, तीसरा सही है, चौथा सही है। नहीं सर, यहाँ पर एक सिर्फ एक गेम है ये माइंड का।
अब माइंड का गेम कैसे है कि यहाँ पर आप देखोगे आपको पता चल गया कि भाई ये मान लीजिए आपने पहला पढ़ा, दूसरा पढ़ा, तीसरा पढ़ा, चौथा पढ़ा, आपको सिर्फ इतना पता है कि यार ये तीसरा वाला क्वेश्चन है, ये कहीं मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में अटेम्प्ट किया है और मुझे पता है कि जो प्रोविंशियल ऑटोनॉमी है वो 1935 एक्ट से ही आई हुई है, ठीक है। ये आपको मैं दिखा देता हूँ कि आपके प्रीवियस ईयर पेपर में सी I S F 2022 का, ठीक है, मैं हर एक क्वेश्चन को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से अटेम्प्ट करने की अप्रोच भी लेकर चल रहा हूं दोस्तों, क्योंकि हर बार ऐसा नहीं होगा कि सारी चीज़ें जैसे हम देख रहे हैं कि एनसीईआरटी या हमारे सोर्सेज से पूछे जा रही हैं, बट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का रोल कहीं ना कहीं हमेशा की तरह उतना ही रह रहा है और बढ़ ही रहा है, ठीक है। तो पी वाई क्यूज को आपको थोड़ा सा आगे से ध्यान देना होगा। तो यहाँ पर आप देखो provincial autonomy was the most redeem feature of which one of the following act. सीधे वही क्वेश्चन है कि प्रोविंशियल ऑटोनॉमी कौन से एक्ट में एक फीचर देखने को मिला था, मोस्ट रिडीमिंग फीचर। तो यहाँ पर सिंपल आंसर है आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। ऐसे कई भी कई और क्वेश्चन थे, बट ये डायरेक्ट क्वेश्चन था जो मैंने आपको भी दिखाया। तो अगर मैं ध्यान रखूं यहाँ पर कि जो तीसरा स्टेटमेंट है वो मेरा गलत है, तो सर सीधे मैं सिलेक्ट करता हूँ कोड कि भाई तीसरा हटाओ, तीसरा हटाओ। यहाँ पर देखो ये थर्ड आ रहा है ना सभी ऑप्शन में, तो बस मैंने तीसरा हटाया, मेरा राइट आंसर वन एंड टू आ गया। मुझे ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत ही नहीं थी कि मुझे अगर वन और टू और फोर पता ही नहीं है, मुझे अगर सीधे पता है प्रोविंशियल ऑटोनॉमी के बारे में तो मैं सीधे आंसर पर आ जाऊंगा। और सर ये मैं आपसे एक्सपेक्ट करूंगा पूरा कि भैया ये थर्ड ऑप्शन आपको पता होना चाहिए, क्योंकि ये कई सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो ये आंसर भी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट साइड तो नहीं है, पर हाँ डुएबल है। ये तीन क्वेश्चन, तीसरा मैंने आपको दिखाया जो डुएबल साइड था। चलिए उसके बाद ये फोर्थ है आपका मॉडर्न HISTORY का। इसे भी मैं कहूँगा सर कि आप मतलब ये बहुत डिफिकल्ट नहीं है, इसे भी किया जा सकता था अपनी समझदारी के बेसिस पे, उतना डिफिकल्ट चीज़ नहीं पूछी है यहाँ पर। कह रहा है कि रॉल्ट एक्ट 1919 में क्या स्टेटमेंट जो है गलत। अच्छा ध्यान रखिएगा, हमेशा जब भी पेपर अटेम्प्ट करते हो तो स्टेटमेंट में कहीं पर भी नॉट दिया होगा तो उसे तुरंत सर्कल किया करो। और आपके CAPF CDS में तो ये लोग नॉट के दीवाने हैं, ठीक है, तो नॉट तो आपको ध्यान रखना है। अब कह रहा है कि it was passed by the imperial legislative council. Sir इसके बारे में हो सकता है कि आप कंफर्म हो या ना हो, बट ये स्टेटमेंट पढ़ने में भी ऐसा डाउट नहीं दे रहा है कि मतलब यहाँ पर गलती होगी, तो ये स्टेटमेंट वैसे सही है। सोर्स की भी मैं अगर मैं बात करूँ दोस्तों, तो अगर आपने स्पेक्ट्रम पढ़ी होगी तो रॉल्ट एक्ट स्टार्टिंग में ही ये समझाते हैं कि जो रॉल्ट एक्ट पास होता है वो इंट्रोड्यूस्ड होता है in the imperial legislative council, ठीक है। मतलब दोनों तरीके से आपके सोर्स में भी है और आप एक लॉजिक के बेसिस पर भी इसको ठीक कर सकते हैं कि भैया ये स्टेटमेंट तो चलो ठीक ही होगा। उसके बाद Khilafat committee was formed to oppose the act. अब देखो हम इतनी मॉडर्न HISTORY पढ़ते हैं, हमें इतना तो समझ में आता है कि खिलाफत कमेटी बनी किस लिए थी। तो खिलाफत कमेटी का पर्पस जो था आपकी जो है स्पेक्ट्रम में भी क्लियरली मेंशन है कि जो ये कमेटी फॉर्म हुई थी इसका मेन एक पर्पस था That to force the British government to change its attitude toward the Turkey. ठीक है, मतलब ये बिल्कुल लाइन बाय लाइन ये इसका कॉज था बनने का। अ, तो इसके बारे में देखो, अगर आपको इतना भी आइडिया है, और मैं कहता हूँ ये भी नहीं है तो इतना ज़रूर पता होगा कि ये कहीं हमारे किसी एक्ट के अगेंस्ट तो थी नहीं खिलाफत कमेटी, तो ये स्टेटमेंट तो पूरी तरीके से गलत है। और तीसरे स्टेटमेंट की बात करूँ कि while Gandhi ji was arrested the local leader were allowed to continue the protest. Sir इतने अच्छे नहीं थे ब्रिटिशर कि गांधी जी को तो जेल कर दिया और बाकी लीडर्स को कह रहे हैं कि नहीं नहीं तुम आराम से प्रोटेस्ट करो, हमें तो बस गांधी जी चाहिए थे। ऐसा नहीं था सर, मतलब पढ़ के ही समझ में आ रहा है कि क्या खेल जो है यहाँ पर खेला जा रहा है स्टेटमेंट में। तो ये भी सिंपली गलत होगा, सिर्फ दो स्टेटमेंट आपके गलत हैं, <coughs> एक वन सही है, इसलिए इसका आपका जो राइट आंसर होगा वो टू होगा। सही है। देखो इसको पीछे के तीन क्वेश्चनों से हल्का सा मैं टफर साइड ले जाऊँगा, बट उतना भी नहीं है कि इसे अटेम्प्ट ना किया जा सके। तो ये चार क्वेश्चन जो अभी आपने देखे सर, ये चार क्वेश्चन थे जो मेनली डुएबल थे। अब जो क्वेश्चन आने वाले हैं भूल जाओ, मतलब तुक्का लगा दिया होगा, गैस मार्किंग कर दिया होगा, बहुत अच्छी बात है, नहीं तो ये चार क्वेश्चन जिसने अटेम्प्ट किए हैं भाई आप HISTORY में बहुत बढ़िया करके आए हो, <laughs> मेरा तो ये कहना है। क्योंकि जिस तरीके से जो पंद्रह क्वेश्चन दिए हैं ना इन्होंने HISTORY में, मतलब एकदम क्या ही कहा जाए भाई, UPSC, मतलब यार सीरियसली बोल रहा हूँ, ये UPSC ने क्वेश्चन दिए हैं, इस वजह से लोग UPSC का एक लेवल मानकर ये सोचते हैं कि चलो UPSC ने दिए हैं तो कुछ अच्छा ही दिया होगा। पर अगर यही क्वेश्चन किसी स्टेट पीसीएस में दिया होता ना, तो अब तक हर बच्चा गाली दे रहा होता कि यार ये भी कोई पूछने का तरीका होता है, कोई मतलब फ्लावर पूछ रहे हैं विजयनगर एम्पायर में, ये ईयर पूछ रहे हैं, मतलब सर ये कोई क्वेश्चन होते हैं कि बच्चा अब ये चीज़ें थोड़ी ना पढ़ेगा। आप क्वेश्चन पढ़ के देखो यार क्या कह रहा है। The Junagadh inscription goes on tell us the tell on us, uh, <coughs> the Junagadh inscription goes on to tell us that during the reign of Rudradaman in the year 72 of the Shaka era, there occurred a terrible storm. ठीक है भैया, टेरिबल स्टॉर्म आया। अब ये पूछ रहे हैं कि अगर ये 72 के साका एरा में आया तो ये सीई में बताओ। मैं समझ सकता हूँ कि भैया ये चीज़ें ठीक है, मतलब आप एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि भाई शाका एरा और सीईओ को कनेक्ट करना बच्चे को पता हो, पर क्या ये इतना रेलेवेंट है क्वेश्चन कि बच्चा इन चीज़ों पर भी ध्यान दे? वैसे तो सर ये आपके थीम्स, अ, उपेंद्र सिंह से क्वेश्चन है डायरेक्टली, मैं आपको दिखा देता हूँ। The inscription goes on tell us that many years later during the reign of Rudradaman in the winter of the year 72, no doubt of the Shaka era, that is 150 CE, there was a terrible storm. तो सर यहाँ से मुझे इसका सोर्स देखने को मिला है, आंसर इसका 150 सीई है। बट सर पूरी तरीके से मैं डिसअपॉइंटेड हूँ इस क्वेश्चन से UPSC के लिए कि सर ऐसे क्वेश्चन तो मत पूछिए जहाँ पर मतलब बच्चा ये आप ऐसे ट्रिकी क्वेश्चन पूछिए ना जहां पर बच्चा ये कहे कि हाँ यार मैंने शायद तैयारी में कहीं अपनी कमी छोड़ी है। अब आप क्वेश्चन पूछ रहे हैं उपेंद्र सिंह से, पूछ, क्वेश्चन पूछ रहे हैं ऐसे सोर्सेज से जहां किसी को पता ही नहीं है कि ये कहां से पूछ लिया है, ठीक है। अब देखिए ये चलो उपेंद्र सिंह से है, अब ये भी सर क्वेश्चन उपेंद्र सिंह से है, पर देख के लग रहा है कि ये एक अच्छा क्वेश्चन है, पूछना जायज था, मतलब बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो Shaka era, Kalachuri, Vikram era, Harsha era, Gupta era. Era को आपको अरेंज करना आना चाहिए। अ, इसके बारे में बहुत ज़्यादा देखो हम लोग हमारी किसी एनसीईआरटी में मेंशन नहीं है, अ, किसी ने अगर ल्यूसेंट पढ़ा हो तो ज़रूर इसके बारे में जानकारी होगी, बट मैं आपको इसका सोर्स दिखा देता हूँ। मुझे ये उपेंद्र सिंह से देखने को मिला। यहाँ पर एक ही लाइन में इन्होंने Vikram era, Shaka era, Kalachuri, Gupta era और यहाँ पर आपका हर्षा एरा, सबको डिस्क्राइब किया हुआ है कि ये कब कब आए थे। और इस अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूँ यहाँ पर इसके आंसर की, तो सर ये इसका आंसर होगा डी ऑप्शन, ठीक है। तो ये इसका सोर्स है, ठीक है। तो ये तो आपका रहा अच्छा क्वेश्चन। अच्छा सर देखो जितने क्वेश्चन के सोर्सेस मैं निकाल पाया वो मैंने अभी आपको दिखा दिया। अब जितने भी क्वेश्चन हैं इसके सोर्सेस मुझे नहीं पता, बट जो मेरे पास अभी जितना भी रिसर्च करने के बाद इनके आंसर पता चले मैं वो ज़रूर आपको बता देता हूँ। तो जैसे कि ये 66 क्वेश्चन आपका आया था, which of the following statement about the costumes and headgear hair style in India during the fourth and seventh century, answer है वन ओनली। भगवान जाने कि कहाँ से क्वेश्चन पूछ रहे हैं। 68 क्वेश्चन सब्जेक्ट और उनके पेयर मैच कराए हैं। <coughs> क्वेश्चन पता नहीं कहाँ से है, बट ठीक है ये पैटर्न है UPSC का, अच्छा क्वेश्चन मानूंगा, बट ये मुझे नहीं समझ में आया कि ये कहाँ से अच्छा क्वेश्चन है। सेकेंड ओनली इसका आंसर है। उसके बाद सर बहुत शॉकिंग क्वेश्चन, मतलब विजयनगर के ऊपर इतना बड़ा चैप्टर है आपकी बुक में, कोई अच्छा क्वेश्चन आप पूछ लेते, कुछ इस तरीके से पूछ लेते कि कुछ ट्रिक करके, जिस तरीके से आपने पहले एनडीए, CDS, CAPF में पूछे हैं। अब आप क्या पूछ रहे हो, मतलब पूछ भी क्या रहे हो कि भाई फ्लावर बताइए referred by the Abdul Razzaq. चलो यार मैं मानता हूँ कि क्वेश्चन अच्छा हो सकता था, बट इसका कोई सोर्स तो होना चाहिए था। मतलब समझ नहीं आता कि UPSC हम लोगों से चाहती क्या है। भाई नहीं सिलेक्शन करवाना, नहीं दिलवाना तो सीधे मना कर दो, CAPF एग्जाम को ही ख़त्म कर दो। पर वही है, बच्चों के मोराल को गिराना है, ठीक है। 71 question, in Kautilya's Arthashastra the conquering king is expected to establish in the conquered territories a social order based on. तो ये इसका आंसर है दोस्तों धर्मा वर्णा आश्रमा सिस्टम, ठीक है। तो जैसे देखो अब ये क्वेश्चन है यार, ऐसे क्वेश्चनों के आप ना इसमें तुक्का भी नहीं मार सकते यार, कोई गैस भी नहीं लगा सकते। अब हाँ कोई अलग ही तुक्केबाज आदमी है तो वो तो कुछ भी करके तुक्का मार ही देगा, पर यहाँ पर कोई आप ऐसा कोई लॉजिक लगा ही नहीं सकते। अब ये क्वेश्चन है, इसमें फिर भी आप लॉजिक लगा के आंसर कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर ये तो खैर मैं क्या ही कहूँ, यहाँ पर देखो इस ऐसे तो बिल्कुल, ये तो बिल्कुल फैक्चुअल है, तो इसमें भी हम कोई अपना जो है लॉजिक लगा ही नहीं सकते, ठीक है। <coughs> फिर भी आप नेम के बेसिस पर लगा सकते हो, जैसे ये जानकी हरन है तो यहाँ पर ये लॉजिक सब्जेक्ट नहीं मैच कर रहा, तो इसको एलिमिनेट कर सकते हो। निघंतु मेडिसिन, ये कुछ लग रहा है कि मेडिसिन नाम से, और तिलक मंजरी मैथमेटिक्स, यहाँ पर हो सकता है कि चीज़ ना समझ में आए। मतलब यह है कि हम कुछ ना कुछ कर सकते हैं जहाँ पर क्वेश्चन एक बेहतर साइड हो, बट जहाँ पर कुछ लॉजिक ही नहीं है उसमें क्या ही लॉजिक लगाया जाएगा, क्वेश्चन ही किस तरीके से पूछा हुआ है, ठीक है। उसके बाद पूछ रहे हैं कि what are Bhuni Pokhara Draupadi mention frequently in the biographies of Vaishnava of medieval Assam. Sir कोई सोर्स नहीं है, आंसर आपके सामने है। सेवेंटी सेवन, ठीक है, यहाँ पर Bundel rebellion against Aurangzeb are correct, ये पूछा हुआ है। इसका आंसर एग्जैक्टली अभी तक नहीं समझ में आया है, कोई सोर्स अगर होता तो मैं ज़रूर कंफर्म करता, तो ये आपके सामने है। इसके बाद 78 क्वेश्चन है, Dutch trade in Mughal period, इसका सर राइट आंसर वन होगा, और शिवाजी के नेवल नवल नेवल फोर्ट्स थ्री और फोर ओनली होगा आंसर। और लास्ट में आपका आसाम मिडेवल पीरियड जो है इकोनॉमी के बारे में पूछा हुआ है, जिसका आंसर वन टू थ्री होगा, ठीक है। तो ये था दोस्तों आपका HISTORY का एनालिसिस, ठीक है। जितने भी सोर्सेस मेरे को मिल पाए मुझे, मैंने ढूंढ कर आपके सामने रखे हैं। अगर कहीं पर भी लगता है कि कुछ ऐसा एक्स्ट्रा सोर्स है जो आपको पता है, मुझे नहीं आइडिया है, तो सर ज़रूर आप हेल्प करें, ठीक है। उसके लिए थैंक यू आप सभी का। ये है दोस्तों आपका HISTORY का एनालिसिस। अब अगर मैं बात करूं फ्यूचर के लिए, हमें 2025 की अगर बात करें दोस्तों कि CAPF 2024-5 के लिए हमें HISTORY में करना क्या चाहिए, तो सर सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि भाई HISTORY को अपने प्रायोरिटी सब्जेक्ट में मत रखिएगा, ये बात ध्यान में रखिएगा। HISTORY करनी है सबसे पहले आप साइंस ख़त्म करो यार, geography ख़त्म करो, मैथ्स ख़त्म करो। आप यकीन नहीं मानोगे, मानोगे इस बार के पेपर में, और ये बात मुझे पहले भी पता थी, मैंने कई बार, कई बार अपने ग्रुप में स्टूडेंट्स को कहा था कि सर इस बार जो आपके पेपर के बैकबोन होने वाले हैं वो साइंस, geography, मैथ्स। और सर इस बार क्या ये हमेशा की कहानी है कि मैथ्स भी बचाने में अब आपको मदद कर रहा है। तो साइंस तैयार करो, geography तैयार करो, मैथ्स तैयार करो, देन उसके बाद आप पॉलिटी, इकोनॉमी और HISTORY, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर आप चौथे नंबर पर ना आप इकोनॉमी भी रख सकते हो, ठीक है, क्योंकि इकोनॉमी के क्वेश्चन भी बढ़ रहे हैं। उसके बाद अपना पॉलिटी और HISTORY को तैयार करो। और HISTORY के अगर सोर्सेज की बात करूँ तो सर आपने देख लिया, आपके सामने पेपर है, इस पेपर के आने के बाद भी आप ये नहीं कह सकते कि अब मैं कुछ ऐसे पढ़ूँगा तो शायद HISTORY अटेम्प्ट कर पाऊँगा। कोई चेंज नहीं लाना है सर, कोई चेंज नहीं लाना। जो आप पहले करते आ रहे थे अपनी थीम्स एनसीईआरटी वही करिए, ठीक है, थीम्स एनसीईआरटी करिए प्लस में स्पेक्ट्रम करिए।
इनसे जो स्टार्टिंग में आपने चार क्वेश्चन देखे सर, अगर वो कुछ हो भी पा रहे हैं तो वो सिर्फ इसी से हो पा रहे हैं। अगर ये नहीं करोगे, कुछ और करोगे तो सर वो चार भी क्वेश्चन आपके हाथ से निकल जाएंगे और बाकी तो हम अटेम्प्ट कर ही नहीं पाएंगे, ठीक है। अब अगर आप कहो कि उपेंद्र सिंह पढ़ने बैठ जाता हूँ, चॉइस आपकी है सर, मिलने कुछ नहीं वाला आपको उससे, ठीक है। तो ये है मेरा आपके सामने कंक्लूजन HISTORY को लेकर। अ, उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये जो है एनालिसिस हेल्पफुल लगा होगा। अ, अपने जो भी डाउट हैं, जो भी क्वेरी है, ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में बताएं और सेशन को ज़रूर लाइक करें दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको सेशन पसंद आया होगा। अपना ध्यान रखें दोस्तों, मिलेंगे फिर से एक और नए सेशन में। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद।